Joe Root अब ऑफिशियली बन चुके हैं इंग्लैंड की तरफ से सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज। जी हां, एलिस्टर कुक को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है। अब सिर्फ रन्स के मामले में एलिस्टर कुक उनसे आगे हैं, यानी कि इंग्लैंड के क्रिकेट इतिहास में अगर किसी ने सबसे ज्यादा रन्स मारे हैं तो एलिस्टर कुक है, लेकिन उनसे अब 100 रन्स से भी कम मार्जिन पे रह गए हैं जो रूट, यानी कि आने वाले मैच में पूरी उम्मीद है कि जो रूट एलिस्टर कुक को भी पीछे छोड़ सकते हैं। पिछले चार साल के अंदर सोचिए जो रूट ने सत्रह शतक मारे हैं। अपने इस पूरी परफॉर्मेंस के ऊपर जो रूट जब बात करते हैं तो कहते हैं कि जब लॉकडाउन हुआ था तब मैंने अपनी परफॉर्मेंस को बहुत एनालाइज किया, तब मैंने देखा कि मैं बहुत बोरिंग क्रिकेट खेल रहा हूँ, बहुत ऑर्थोडॉक्स तरीके से खेल रहा हूँ, लेकिन लॉकडाउन के बाद मैंने अपने पूरे कैलिबर को पहचाना, पूरी तरीके से खेल को बदला, खेल के टेम्परामेंट को, खेल की ज़रूरतों को मैंने अपनाया, मैंने उसके हिसाब से अपनी टेक्निक को बदला और नए नए शॉट्स को डेवलप किया, जिसी का नतीजा है कि हमको आज जो रूट रिवर्स स्वीप खेलते हुए दिखते हैं, स्कूप शॉट खेलते हुए दिखते हैं, रिवर्स स्कूप शॉट खेलते हुए दिखते हैं। ये सारी चीज़ें जो रूट बताते हैं कि उन्होंने लॉकडाउन के समय में अपनाया। सर एलिस्टर कुक, जो कि इससे पहले इंग्लैंड के सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज थे, ये रिकॉर्ड उनके नाम था। वो कहते हैं कि जब पिछले मैच में जो रूट छह रन पे खेल रहे थे, मुझे तभी पता था कि वो शतक मारने वाले हैं, क्योंकि जो रूट जब खेलने आते हैं, जिस हिसाब से उनकी बॉडी रिएक्ट करती है, पैर चलते हैं, उनका रवैया आपको देख के पता लग जाता है कि वो खिलाड़ी इस मैच में कितने रन्स मारने वाला है। उन्होंने बहुत सारी बातें की जो रूट के बारे में। जो रूट से जब ये सवाल किया गया कि क्या लगता है आप सचिन के रिकॉर्ड को तोड़ पाएंगे, उन्होंने कहा कि सचिन के रिकॉर्ड को तोड़ना ना तोड़ना वो अलग बात है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपनी टीम के लिए शत प्रतिशत दूं। मेरी टीम जीते चाहे मेरे रन्स बने ना बने, लेकिन मेरी पूरी फोकस रहेगी कि मैं अपने टीम के लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन दे पाऊं। यानी कि उन्होंने साफ तौर पर कहा कि sachin tendulkar के रिकॉर्ड को तोड़ना उनका टारगेट नहीं है, लेकिन हाँ उसमें से एक हिस्सा ज़रूर है जिसको वो अचीव करना चाहेंगे। वैसे जो रूट आपको कैसे लगते हैं आने वाले समय में, क्या वो सचिन के रिकॉर्ड को तोड़ पाएंगे या फिर नहीं? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए हिंदी खबर।